ग्रीस जल रहा है। climatechange का असर अब पूरी दुनिया में दिख रहा है। हीट वेव्स के कारण ग्रीस के जंगलों में आग का कहर बरस रहा है। पाँच दिनों से आग का तांडव जारी है। ग्रीस में तापमान 46.4 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच गया है और इसने बीते 17 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बीते 50 सालों में जुलाई के महीने में इतना तापमान कभी भी नहीं रहा है। और सिर्फ़ ग्रीस ही नहीं, बल्कि पूरे साउथर्न यूरोप में हीट वेव्स चल रही हैं और इसके कारण ग्रीस के रोडेस आइलैंड में 82 जगहों पर भीषण आग लगी है, जिसमें से 64 जगह पर तो कल ही आग लगी है। हज़ारों लोगों को रिलोकेट करा जा रहा है। शनिवार के दिन 19,000 लोगों को इवैक्यूएट करना पड़ा। ग्रीस में चल रही गर्म तेज हवाओं के कारण आग तेज़ी से फैल रही है और ये अभी तक का सबसे बड़ा इवैक्यूएशन है ग्रीस के इतिहास का। 200 से ज़्यादा firefighters, 40 fire engine और तीन प्लेन और पाँच हेलीकॉप्टर, ये सब मिलकर भी आग पर काबू पाने में असमर्थ हो रहे हैं। तीस हज़ार लोगों को बीते पाँच दिनों में इवैक्यूएट करा गया है और अभी तक 35 स्क्वायर किलोमीटर की ज़मीन जलकर राख हो गई है और इस सब में कितने ही पशु पक्षी जलकर मर रहे होंगे उसका तो कोई अंदाज़ा ही नहीं है। और अभी भी आग बहुत तेज़ी से फैलती जा रही है। ये सब कुछ climatechange के कारण हो रहा है। लोगों का कहना है कि जंगल की आग फैलने के कारण इन्हें भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। ग्रीस और रोडेस आइलैंड में आपातकाल लगा दिया गया है और अभी यूरोप में गर्मी रोज नए रिकॉर्ड तोड़ रही है। ऐसी और जानकारी के लिए केयर Nature को सपोर्ट करें और अगर आप एक साइड इनकम जनरेट करना चाहते हैं तो आप केयर Nature के साथ जुड़कर मात्र 10 लोगों को रेफर करके सोलह हजार रुपए तक कमा सकते हैं, क्योंकि केयर Nature एक रेफर एंड अर्न प्लेटफॉर्म भी है। अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद।